सिदाज शुकला हमारे बीच नहीं रहे इस बात को यकीन करना नामुम्किन सा लग रहा है जी हाँ इस बात पर सभी फैंस बहुत ही सकते में हैं और सभी सेलेब्रिटीज उनके घर जा रहे हैं क्योंकि सभी जानते हैं कि वो अपनी मा के एकलौते बेटे थी और सभी उनकी मा को सांतवना देने पहुच रहे हैं ऐसे में सल्मान खान की एक बात को लेकर सभी फैंस उनसे नराज दिख रहे हैं जी हां ये वाकिय उन दिनों का है जब बिग बॉस 13 में सिद्धाज शुकला एज एक कंटेस्टेंट बन कर गए थे आपको याद होगा कि सिद्धाज शुकला को अचानक हॉस्पिटलाइस किया गया था और वहां से पता चला था कि वो टाइफॉइट से उन्हें टाइफॉइट हो गया है और उन्हें हॉस्पिटलाइस किया गया है तो वहां पे लाइव वीडियो करके सलमान ने उनसे बात की थी और एक दो लाइन ऐसी बोली थी जिससे फैंस बहुत नराज दिख रहे हैं उन्होंने कहा था कि अगर तुम चले भी गए तो तुमारे बातों को लोग याद रखेंगे वे ये सोचेंगे कि एक गुसेवला आदमी था जो बिग बॉस के अंदर था और लोग तुमें इसी बात से याद रखेंगे ये एक लाइन को पकड़ कर फैंस सलमान खान से बहुत नराज दिख रहे हैं और वो ये कह रहे हैं कि आप कभी भी किसी को कुछ भी बोलो तो सोच कर बोलो कि कहीं ये बात आगे जाकर सचना हो जाए तो इस बात का वीडियो बहुत जल्दी से सोचल मीडिया पर वैरल हो रहा है और सलमान खान को सबी सिधनास के फैन सिधात के फैन सिधात के चाहने वाले नराज दिख रहे हैं इस बात को लेकर कि सलमान खान को ये बात नहीं कहने चाहिए थी अब सिधात चुकला हमारे बी